नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Study 4 Win में। अगर आप कर रहे हैं UPTET and CTET की तैयारी तो आपका अपना सबसे पसंदीदा चैनल Study 4 Win है सभी चैनल्स पे भारी। यहाँ पर आज हम बात करने वाले हैं, आपके लिए लेकर आए हैं पर्यावरण की इक्यावन बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों की ये बहुत ही स्पेशल वीडियो। इसके पहले भी एक वीडियो बनाई गई थी जिसमें पर्यावरण के 34 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की बात की गई थी। जिन्होंने भी अभी तक वो वीडियो नहीं देखी वो वीडियो देख लें, क्योंकि वो वीडियो भी आपकी बहुत इंपॉर्टेंट है। जो आपका अभी पैटर्न चेंज हुआ है परिषदीय पुस्तकों के आधार पर जो आपकी परीक्षा होनी है, यानी SCERT pattern पे, उसी पैटर्न पे बेस्ड वो आपके क्वेश्चंस हैं। तो उस वीडियो को देख लीजिए, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये भी आज की जो वीडियो है ये भी आपकी बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसलिए वीडियो के सारे क्वेश्चंस यानी 51 नंबर क्वेश्चंस तक सभी लोग ध्यान से इस वीडियो को देखें। तो बिना कोई देरी के अब शुरू करते हैं आज की अपनी इंपॉर्टेंट वीडियो, जिसमें पहला है आपका पर्यावरण ENVIRONMENT क्या है। हमारे चारों ओर का वातावरण जो कि हमें व अन्य जीवधारियों को प्रभावित करता है, क्या कहलाता है? पर्यावरण ENVIRONMENT। जैसे पर्यावरण क्या, परि प्लस आवरण, दो शब्दों से मिलकर बना है। तो परि मतलब हमारे चारों ओर का और आवरण मतलब जिससे वो हमें ढके हुए। तो हमारे चारों ओर का जो आवरण है जो क्या करता है, हमें और अन्य जीवधारियों को प्रभावित करता है, पर्यावरण ENVIRONMENT कहलाता है। भारत में सबसे अधिक वन किस प्रदेश में है? तो ये है आपके मध्य प्रदेश, एमपी में आपके क्या है, सबसे अधिक वन है। नेक्स्ट है आपका, पौधे अपनी खाद्य निर्माण प्रक्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि CO2 gas वायुमंडल से लेते हैं और बदले में जीवधारियों को सांस लेने के लिए कौन सी गैस मुक्त करते हैं? तो वो है आपकी ऑक्सीजन गैस यानी कि O2। Carbon dioxide, sulphur dioxide, carbon monoxide द्वारा कौन सा प्रदूषण होगा? तो इन सब के द्वारा आपका होगा वायु प्रदूषण। बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड परीक्षा किस प्रदूषण को मापने के लिए की जाती है? जल प्रदूषण के लिए। बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड जिसको शॉर्ट में कहते हैं BOD, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत पूछा जाता है। तो ये जल प्रदूषण के मापन के लिए आपकी ये परीक्षा, ये टेस्ट किया जाता है। पेरोक्सी एसिटिल नाइट्रेट जिसको कहते हैं पेन, क्या है? तो ये है आपका वायु प्रदूषक, यानी वायु को प्रदूषित करता है। राष्ट्रीय पर्यावरण अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? ये आपका है नागपुर, महाराष्ट्र में। क्वेश्चन नंबर आपका एट्थ है, वायुमंडल में ओजोन परत हमारी रक्षा किन किरणों से करती है? तो ये हमारी रक्षा करती है पराबैंगनी किरणों से।
वायुमंडल में कौन सी गैस सर्वाधिक पाई जाती है? तो वायुमंडल में आपकी सर्वाधिक जो गैस है वो है नाइट्रोजन। कितने? 78%, ठीक, 78% तक हमारे वायुमंडल में नाइट्रोजन है। आकाश नीला किसके कारण दिखाई देता है? तो आकाश का नीला रंग जो है वो प्रकीर्णन के कारण दिखाई देता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है कि आकाश का नीला रंग किसके कारण है? प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। विश्व पर्यावरण दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका 5 जून को। ग्रीन हाउस प्रभाव यानी ग्रीन हाउस इफेक्ट के कारण पृथ्वी का तापमान बढ़ता है या घटता है? तो बढ़ जाता है, जिसकी वजह से आपकी क्या होती है? Global warming. पर्यावरण का दुश्मन किस वृक्ष को कहा जाता है? तो पर्यावरण का दुश्मन आपका कहा जाता है यूकेलिप्टस, जिसको क्या कहते हैं? सफ़ेदा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। कभी-कभी यूकेलिप्टस ऑप्शन में नहीं दिया रहता है, केवल सफ़ेदा दिया रहता है, तो याद रखिए यूकेलिप्टस को ही कहते हैं सफ़ेदा, पर्यावरण का दुश्मन। क्वेश्चन 14 है, ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या है? ग्रीन हाउस प्रभाव में सूर्य की किरणें पृथ्वी पर आ तो जाती हैं, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड गैस के घेरे के कारण वापस नहीं जा पाती, जिसकी वजह से आपके क्या पृथ्वी का तापमान बढ़ता जा रहा है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है। ठीक, राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार कितने प्रतिशत भूभाग पर वन होना अनिवार्य है? तो 33% भूभाग पर वन होने चाहिए। ग्रीन पीस क्या है? तो ये ग्रीन पीस है आपकी पर्यावरण योजना। इंपॉर्टेंट है बहुत ही ये क्वेश्चन, ग्रीन पीस पर्यावरण योजना। चिपको आंदोलन के पीछे मुख्य उद्देश्य क्या है? तो इसका था वनों की सुरक्षा, यानी वनों की कटाई को रोकने के लिए ये आपका किया गया है। भारत सरकार द्वारा केंद्र में पर्यावरण विभाग की स्थापना किस वर्ष की गई? 1980 में। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, जिसको यूएनपी कहा जाता है, का मुख्यालय कहाँ है? इसका मुख्यालय है नैरोबी, जो है आपका केन्या में। क्वेश्चन नंबर 20 है, फोटोकॉपी मशीन में कौन सी गैस उत्पादित होती है? तो ओजोन, और ओजोन को लिखते हैं ओ थ्री, ऑक्सीजन को ओ टू, ओजोन को ओ थ्री। तो फोटोकॉपी मशीन में आपकी ओजोन उत्पादित होती है। विश्व वन्य जीव कोष द्वारा प्रतीक के रूप में किस पशु को लिया गया है? पांडा। भारत का कौन सा राज्य टाइगर राज्य के रूप में या टाइगर राज्य के नाम से जाना जाता है? मध्य प्रदेश, एमपी। वन महोत्सव किसने प्रारंभ किया था? तो वन महोत्सव को प्रारंभ किया था के एम मुंशी ने। विश्व वन्यजीव संरक्षण कोष कहाँ पर स्थित है? तो यह है आपका स्विट्जरलैंड में। सबसे प्राचीन काल से उगाया जाने वाला फल वृक्ष कौन सा है? वो है खजूर।
दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आ रही हो, क्वेश्चंस आपको अच्छे लग रहे हो, आपको क्वेश्चन में कुछ नयापन लग रहा हो, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे तो और भी लोग लाभ प्राप्त कर सकेंगे और भी लोग अपनी तैयारी और बेहतर कर सकेंगे, और लाइक करने से मिलेगा हमें मोटिवेशन, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए जिससे हम मोटिवेट हो आपके लिए और ऐसे ही बढ़िया क्वेश्चंस फैक्ट्स लाने के लिए। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 26, सफोकेशन क्या है? ऑक्सीजन की कमी का जो जीवों पर प्रभाव, यानी ऑक्सीजन की कमी के कारण जो घुटन होती है उसे हम कहते हैं सफोकेशन। जलवायु परिवर्तन में किन गैसों की मुख्य भूमिका होती है? ग्रीन हाउस की जो गैस होती है यानी आपकी carbon monoxide, sulphur dioxide, carbon dioxide, इन सब गैसों की मुख्य भूमिका होती है जलवायु परिवर्तन में। सर्वाधिक ओजोन क्षयकारी गैस यानी ओजोन परत को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाने वाली जो गैस है वो है आपकी C F C, chlorofluorocarbon. Chlorofluorocarbon किन गैसों का संयुक्त रूप है? तो यह आपका क्लोरीन, फ्लोरीन एवं कार्बन, ठीक है। यहाँ पे क्लोरीन लग गया, ये आपका फ्लोरीन, क्लोरीन, फ्लोरीन एवं कार्बन, सी एफ सी। भूतल पर सी एफ सी का प्रयोग कहाँ होता है? तो स्प्रिंकल डिस्पेंसर में, वातानुकूलनों में यानी कि आपके एसी में, रेफ्रिजरेटर, फ्रिज में, हेयर स्प्रे, शेविंग क्रीम और विविध सौंदर्य प्रसाधनों आदि में सी एफ सी का, क्लोरोफ्लोरोकार्बन का प्रयोग किया जाता है। ग्रीन हाउस प्रभाव का प्रत्यक्ष परिणाम क्या होगा? ग्लेशियर्स आपके पिघलने लगेंगे, यानी जो आपकी बर्फ़ है वो पिघलने लगेगी, जिससे नदियों का जल स्तर बढ़ जाएगा और बाढ़ और बहुत ही भयंकर आपदा आने का खतरा बढ़ जाएगा, ठीक है। भारत में वृक्षों का आदमी किसे कहा जाता है? वृक्षों का आदमी सुंदरलाल बहुगुणा। सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? सर्वाधिक जैव विविधता आपकी पाई जाती है tropical rain forest. Biotechnology park कहाँ पर स्थित है? यह है आपका लखनऊ में। पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? यानी अर्थ डे 22 अप्रैल को। भविष्य का ईंधन किसे कहा जाता है? भविष्य का ईंधन आपको कहा जाता है हाइड्रोजन। पर्यावरण का रक्षा कवच किसे कहा जाता है? पर्यावरण का रक्षा कवच ओजोन परत है, जो हमारी क्या पराबैंगनी किरणों से रक्षा करती है। रेड डेटा बुक का संबंध किससे है? इसका संबंध है विलुप्त के संकट से ग्रस्त जीवों से। क्वेश्चन नंबर 39 है, विश्व का सबसे प्रदूषित नगर कौन सा है? मैक्सिको सिटी क्या है? विश्व का सबसे प्रदूषित नगर है। Environment education for kids USA में कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका स्थित है विस्कॉन्सिन में। Environment education for kids Wisconsin USA में स्थित है।
सीएनजी का फुल फॉर्म क्या है? काफ़ी पूछा जाता है सीएनजी का फुल फॉर्म, तो इसका है compressed natural gas. CNG, LPG, इनके फुल फॉर्म काफ़ी पूछे जाते हैं, तो याद रखिएगा। ध्वनि प्रदूषण कितने डेसिबल से माना जाता है? पैंसठ डेसिबल से माना जाता है कि ध्वनि प्रदूषण हो रहा है। जल प्रदूषण को मापने के लिए कौन सा परीक्षण किया जाता है? तो बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड, जिसको कहते हैं बीओडी, किसके लिए होता है? जल प्रदूषण मापन के लिए। ताजमहल के पीले पड़ने तथा उसके क्षरण होने के मुख्य कारण है अम्लीय वर्षा, एसिड रेन। 45 है क्वेश्चन नंबर, मानव द्वारा निर्मित उपग्रह कहाँ स्थापित होते हैं? तो ये आपके स्थापित होते हैं बाह्य वायु मंडल में, ठीक, जो क्या होते हैं? मानव द्वारा निर्मित होते हैं, यानी कृत्रिम उपग्रह। 46 है, देश का पारिस्थितिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र कहाँ स्थित है? तो ये आपका बेंगलोर, कर्नाटक में स्थित है। भारत का पर्यावरण शिक्षा केंद्र कहाँ स्थित है? ये आपका अहमदाबाद, गुजरात में स्थित है पर्यावरण शिक्षा केंद्र। इंदिरा गांधी वानिकी अकादमी कहाँ पर स्थित है? तो ये आपकी देहरादून में। विश्व वानिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व वानिकी दिवस आपको मनाया जाता है 21 मार्च। भारतीय वन सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका मुख्यालय आपका देहरादून में। और लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कहाँ है? तो ये आपका भोपाल, मध्य प्रदेश में। तो ये थी दोस्तों आज की आपकी पर्यावरण के 51 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और जिन्होंने अभी तक Study 4 Win को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को यानी घंटी के निशान को दबा दें, जिससे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलने लगे और एक भी वीडियो से आप लोग मिस ना हो। वीडियो को आप लोग रेगुलरली और कम्प्लीटली देखिए, क्योंकि अब जो भी वीडियोस आपके लिए आए हैं या आएंगे या आ रहे हैं वो आपके सभी SCERT pattern पे बेस्ड हैं, जो आपके UPTET के लिए बहुत ही सहायक हैं। तो वीडियोस को आप लोग देखिए, एक भी वीडियो मिस मत करिए। मिस करेंगे तो बहुत बड़ा आपका लॉस है। और हमारा जो नंबर है 9496369356, इस पर आप कांटेक्ट करके हमारे स्पेशल ग्रुप से जुड़कर हमारे स्पेशल notes और स्पेशल पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। यानी अपनी UPTET और CTET को पास करने की चाबी आप अपने हाथ में पा जाएंगे इस नंबर पर कांटेक्ट करने के बाद। तो इस पर आप WhatsApp करिए या कॉल करके कांटेक्ट करिए। तो सही चुनिए, अभी चुनिए। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ जिसमें होंगे आपके लिए कुछ नए क्वेश्चंस, कुछ नए फैक्ट्स। तब तक के लिए सभी को ऑल the best. अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, वीडियोस को देखते रहिए और कोई भी डाउट होने पर अपने डाउट को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके क्लियर करिए, ठीक है। तो सभी को मेरी तरफ से एक प्यार भरा नमस्कार, गुड बाय।